कर लेते हैं हल्दबानी की बनफूल पूरा में कर्फ्यू से बड़ी रहत मिली है सुबे छे से अब शाम पांच बजे तक कर्फ्यू में धील दी जाएगी मेडिकल जनरल स्टोल खोड़नी की अनुमती मिल गई है लाइन नमबर के दवाई नगर में रहत मिलने वाली है मलिक क से अलग अलग जगों पर अलग अलग समय पर कर्फ्यू में धील दी जा रही है और हल्दवानी हिंसा को लिकर बड़ी खबर सामने आ रही है बनफूल पूरा हिंसा कांड के नौ फरार आरोपी मोस्ट वांटेड घोशित कर दिये काई है मुख्या आरोपी अब्दुल मलिक मोस्ट वांटेड घोशित किया गया है साथी मलिक का बेटा मोई भी मोस्ट वांटेड की लिस्ट में शामल हो गया है पूलिस ने सभी नौ फरार आरोपियों की मोस्ट वांटेड पोस्टर के साथ लिस्ट जारी करती है और इनके पोस्टर लगाये जा रहे है आट परवरी और हल्दुआने हिंसा मामने की मुख्य आरोपी अब्दुल मली को संपती की कुर्की की कारवाई भी अब शुरू कर दी गई है अब्दुल मली के संपती कुर्क करके कल पुलिस की टीम उसके घर पहुची थी अब्दुल मली की संपती का मालिक है मलिक कॉंट्रेक्टर होने के साथ साथ ट्रांसपूर्ट और घरन का भी बड़ा कारूबारी है मलिक समित फरार सभी नौ आरोपियों की संपत्ति कुर्ट की जाएगी कोट ने इसके लिए परमिशन दे दी है इन फराद नौ आरोपियों में मलिक का बेटा अब्दुल मोहित और पार्षट शकील अंसारी का नाम भी शामिल बताय जा रहा है यानि किसी को बक्षा नहीं जाएगा मुक्य मंत्रे में ये साथ संदेश दे दिया है जो भी इसमें आरोपिय है उनके खिलाफ आप कुर्की की कारवाई होगी खास दौफ अब्दुल मलिक और उसकी बीटे पर बड़ा प्रहाद किया है